हेलो फ्रेंड्स, आज हम contest based hiring क्या होती है वो देखने वाले हैं। बहुत सारे इंजीनियरिंग, bcs, BCA या फिर कौन से भी फील्ड के स्टूडेंट्स होते हैं, वो टेंथ, ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन का criteria कंपनीज का फुलफिल नहीं कर पाते। उसके लिए उनके पास नॉलेज बहुत है, लेकिन because of criteria only वो कहीं पे अप्लाई नहीं कर पाते। ट्रेडिशनल हायरिंग प्रोसेस में अगर आप criteria फुलफिल नहीं कर सकते हो तो आपको इंटरव्यू देने के चांसेस नहीं मिलते या फिर आप अपेयर ही नहीं हो पाते। तो आपके लिए contest based hiring बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा। जी हाँ, contest based hiring के लिए आपको किसी भी criteria की जरूरत नहीं, या फिर आपको एक चैलेंज दिया हुआ होगा, वो चैलेंज अगर आप सॉल्व करते हो तो आपको वो कंपनी वो हायर कर सकती है या फिर वो कंपनी वो पैकेज वो प्राइस आपको दे सकती है। तो जैसे कि आपको मेरे पीछे यहाँ पे एक कोड ग्लैडिएटर्स 2019 का कोडिंग कॉन्टेक्स्ट दिखाई दे रहा है, उस वो, वो कॉन्टेक्स्ट techgig वेबसाइट पे आपको मिलेगा। वो वेबसाइट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आ, उसका लिंक दे दिया है, वो आप देख सकते हो। तो ये contest based hiring प्रोसेस में होता क्या है, contest based hiring में अलग-अलग कंपनीज आपको डिफरेंट रियल लाइफ प्रॉब्लम्स आपको दे देती है और वो डिफरेंट रियल लाइफ प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन आपको मल्टीपल लैंग्वेजेस में सॉल्व करने होते हैं या उस पे आपको काम करना होता है। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया techgig वेबसाइट पे, यहाँ पे आप चाहे तो लिंक देख सकते हो www.techgiz.com/codegladiators open context है ये। तो ये कंटेक्स्ट अभी ओपन है, आपको ऐसे बहुत सारे कंटेक्स्ट टाइम टू टाइम यहाँ पे अपडेट हो, होती है। यहाँ पे ओपन राउंड 29 मार्च टू ट्वेंटी फिफ्टीन में यहाँ पे स्टार्ट है, ये ऑनलाइन आपको देना है। तो इस कंटेक्स्ट से पूरे रिलेटेड जो भी आपको इंफॉर्मेशन चाहिए होगी वो पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिल सकती है। उसकी प्राइस क्या है, फर्स्ट चैंपियन को इंडिविजुअल 3 लाख रुपीस का प्राइस है दोस्तों। यहाँ पे फर्स्ट रनर अप को 2,50,000 का प्राइस है। यहाँ पे बहुत सारे आपको प्राइस के लिस्टिंग यहाँ पे मिल सकते हैं। Best female coder, fourth runner up तक यहाँ पे आपको प्राइस यहाँ पे रखे हैं। उसके बाद यहाँ पे रूल्स भी दिए होते हैं, वो रूल्स भी आप एक बार देख सकते हो। कोडिंग कंटेक्स्ट के रूल्स, रैंकिंग criteria, बहुत सारा यहाँ पे आपको देखना होगा। उसके लिए आपको सिंपल एक बार रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन आप आपका Facebook का आईडी या जीमेल का आईडी इस्तेमाल करके भी वहां पे आप रजिस्टर करके इस कोडिंग कॉन्टेक्स्ट में आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। आप देख सकते हो win prizes worth rupees one crore दिख रहा है हमें। तो यहाँ पे ऐसे बहुत सारे कंटेक्स्ट होती है। एक कंटेक्स्ट आप सॉल्व करके या फिर ये चैलेंजेस आप सॉल्व करके बहुत सारा पैसा आप कमा सकते हो या फिर आपको कौन सी कंपनी हायर भी कर सकती है। ये कंटेक्स्ट आपको सॉल्व करने के लिए या फिर ये आपको चैलेंजेस आपको ओवरकम करने के लिए उनका सॉल्यूशन देने के लिए आपके पास नॉलेज होना जरूरी है। तो दोस्तों, मैं उन लोगों के लिए ये बता रहा हूं जिनके पास नॉलेज है लेकिन उनको job नहीं मिल पा रहा है क्योंकि उनके, उनका सिर्फ criteria मैच नहीं हो, हो रहा है। टेंथ का criteria या ग्रेजुएशन का criteria या फिर ट्वेल्थ का criteria वो फुलफिल नहीं कर पा रहे, लेकिन उनके पास प्रोग्रामिंग स्किल बहुत अच्छी है, तो वो लोग एक कंटेक्स्ट दे सकते हैं और किसी भी मल्टीनेशनल कंपनी में आप job पा सकते हो। विदाउट एनी criteria आपका कंपनीज में सिलेक्शन हो सकता है, तो कंटेक्स्ट बेस्ड हायरिंग की वजह से। तो कंटेक्स्ट बेस्ड हायरिंग का मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूं। यही techgig वेबसाइट पे चैलेंज में यहाँ पे hiring and prize challenge by Mphasis. Mphasis ये मल्टीनेशनल कंपनी है, आपको मालूम है। उन्होंने एक हायरिंग चैलेंज दिया है जावा फुल स्टैक पे। ये हायरिंग चैलेंज उसमें मल्टीपल चॉइस और कोडिंग भी यहाँ पे दो टेस्ट रखे हैं, जिसमें एक मल्टीपल चॉइस है और दूसरा कोडिंग चैलेंज है, जिसमें आप core Java, H T M L, C S S, JavaScript और एंगुलर जे एस में आपको यहाँ पे आ, काम करना है। job डिटेल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, full stack Java full stack web developer, salary best in industry आपको मिल सकती है, four to eight year experience. यहाँ पे four to eight year experience अगर दिया होगा, लेकिन फिर भी अगर वो कॉन्टेक्स्ट आपने सॉल्व किया, आपको experience नहीं भी होगा, तब भी एम्फेसिस को या फिर वैसे तभी उस कंपनी को अगर आपका कोड अच्छा लगा तो आपको हायर कर सकते हैं, या फिर आपको उसका प्राइस तो मिलने ही वाला है। अगर आपका सॉल्यूशन सही रहा, आपका सॉल्यूशन रैंकिंग में आया, तो यहाँ पे आपको प्राइस दिख रहा है इंडियन रुपीस थ्री लैक्स, तो वो प्राइस तो आपको मिलने ही वाला है। यहाँ पे आपको सिंपल डिटेल्स देखने, डिटेल्स देखने के बाद आपको यहाँ पे सब उसका लेआउट समझ में आएगा। एमसीक्यू क्वेश्चन है, ट्वेंटी एमसीक्यू क्वेश्चन है, उसके लिए टाइम थर्टी मिनट्स का दिया हुआ है, मैक्सिमम स्कोर हंड्रेड है। यहाँ पे कोडिंग चैलेंज भी है, कोडिंग चैलेंज के लिए आपको एक प्रॉब्लम दिया होगा, उसमें थ्री आवर्स का टाइम लगता है। थ्री आवर्स आप डिवाइड करके भी इस्तेमाल कर सकते हो। आप कोडिंग करते समय आपको अगर पॉज करना है तो आप पॉज करके थोड़ा बहुत आपका कैलकुलेशन करके फिर से आप लॉजिक लगा के आप फिर से कोडिंग को स्टार्ट कर सकते हो। ऐसा थ्री आवर्स मतलब एक बार चालू करने के बाद आप पॉज कर नहीं सकते, ऐसा नहीं है। आप मल्टीपल टाइम ये पॉज करके टेस्ट रीसबमिट कर सकते हो, तो टाइम का कोई प्रॉब्लम यहाँ पे आने वाला नहीं है। तो दोस्तों ये एम्फेसिस का कोडिंग हायरिंग चैलेंज है और ऐसे बहुत सारे चैलेंजेस आपको यहाँ पे मिल सकती है। तो ट्रेडिशनल वे ऑफ हायरिंग जो भी है, जो आज तक चलते आ रहा है, वो traditional way of hiring employees वो मुझे तो लगता है ज्यादा दिन चलने वाला नहीं है, क्योंकि बहुत सारे कंपनीज, एम्फेसिस जैसी कंपनी, एसेंचर, टीसीएस, ऐसे बहुत सारे कंपनीज है जो हायरिंग ये कंटेक्स्ट बेस्ड हायरिंग एम्प्लॉयज का भी वो कर रही है, क्योंकि उन्हें जो भी मैन पावर चाहिए वो man power context based hiring से बहुत अच्छी मिल सकती है, क्योंकि उन्होंने वो प्रॉब्लम का सोल्यूशन दिया होता है और उनका कोडिंग स्किल वहाँ पे बहुत अच्छी तरह से, मुझे लगता है बहुत अच्छी तरह से वहाँ पे आपको कोडिंग चैलेंज उन्होंने ये एक techgig मैंने वेबसाइट बताई। दूसरी वेबसाइट है आप, आपको मालूम होगी codechef डॉट कॉम। तो codechef डॉट कॉम पे भी ऐसे ही हायरिंग चैलेंजेस होते हैं। अभी 26 मई 2019 को एक कोडिंग चैलेंज है, अप्रैल लॉन्ग चैलेंज यहाँ पे दिया हुआ है, which starts from fifth April 2019 to fifteenth April 2019। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, उसके उसी पीरियड में आपको एक कंटेक्स्ट भी देना है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे कंटेक्स्ट रेगुलरली आते हैं। वो उस इस कंटेक्स्ट में ये कंटेक्स्ट स्पॉन्सर की हुई है share चैट, जो हम share चैट एप्लीकेशन इस्तेमाल कर सक करते हैं, तो वो share चैट कंपनी ने स्पॉन्सर किया हुआ कंटेक्स्ट है। तो ये कंटेक्स्ट आप देख सकते हो, उस कंटेक्स्ट में यहाँ पे उनके अनाउंसमेंट्स यहाँ पे पूरे दिए हुए हैं, यहाँ पे कंटेस्ट डिटेल्स भी दिए हुए हैं, जिसमें यहाँ पे लिखा है स्पॉन्सर्ड बाय share chat, और यहाँ पे दो ऑप्शंस दिए हैं, अप्लाई फॉर internship और second apply for full time roles. तो यहाँ पे आपको बताया हुआ है जो भी फाइनल ईयर स्टूडेंट्स है, जैसे कि इंजीनियरिंग के फाइनल ईयर स्टूडेंट्स होते हैं या फिर एमसीए एमसीएस के फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स होते हैं जिन्हें internship करनी होती है, उन्हें अगर internship share chat में करनी है तो ये हायरिंग चैलेंज या फिर ये कंटेक्स्ट में आप पार्टिसिपेट करके आप share चैट में internship के लिए जा सकते हो, या फिर आपको फुल टाइम अगर रोल share चैट में चाहिए तो आपको apply for full time role ऐसे करना है, इस पे क्लिक करना है और आपको बाकी की प्रोसेस वहां पे समझ में आएगी। ShareChat is looking for full time backend Android machine learning engineers and web developers. यहाँ पे उस job प्रोफाइल सब यहाँ पे दिए हुए हैं। These positions are open for professionals across the globe. तो आपको कोई बाउंड्री नहीं है, आप फिर आप पुणे पुणे से हो या मुंबई से हो या फिर कहीं से हो, आप ये कंटेक्स्ट दे सकते हो। और अगर आपका सॉल्यूशन रैंक में आया तो आपको शेयर चार्ट हायर कर सकता है। तो ये है contest based hiring प्रोसेस। तो कंटेक्स्ट बेस्ड हायरिंग प्रोसेस के लिए मैंने दो ही वेबसाइट आपको यहाँ पे बताई है। पहली वेबसाइट है codechef डॉट कॉम और दूसरी वेबसाइट है techgig डॉट कॉम। तो ऐसे बहुत सारी वेबसाइट है, अगर आप गूगल सर्च करोगे तो आपको बहुत सारी यहाँ वहां पे लिस्ट मिल पाएगी। दोस्तों, अगर आपको आपके एकेडमिक्स में कम मार्क्स है, आपका criteria किसी कंपनी के लिए आप क्वालिफाई नहीं हो पा रही हो, तो आपको निराश होने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने जो आपको दो वेबसाइट बताई है, वो दो वेबसाइट पे आप लॉगिन कीजिएगा, रजिस्टर कीजिएगा, वहाँ पे कोडिंग कंटेक्स्ट आप उस कोडिंग कंटेक्स्ट में आप पार्टिसिपेट कीजिएगा। आपके पास नॉलेज है, आपको भी वो मालूम है, लेकिन उस नॉलेज को आपको यहाँ पे प्रूव करना है। अगर आप यहाँ पे आपका नॉलेज प्रूव करते हो तो आपको एमएनसीज या फिर बहुत सारे बड़ी-बड़ी कंपनीज आपको हायर कर सकती है। तो आपको सिर्फ आपका नॉलेज कंटिन्यूअसली अपडेट करते जाना है, कोडिंग कंटेक्स्ट में पार्टिसिपेट करते जाना है, प्राइजेस लेते जाना है, या ऐसे ही करके आप किसी अच्छी सी कंपनी में प्लेस हो सकते हो। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिए, comment कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशंस रेगुलरली मिलते जाए। Thank you.